हेलो एब्रिवन कैसे हैं आप सब वेलकम बैक टू आर चैनल अजीज कीचन बाई शाजिया और आज मैं ये रेसिपी के साथ साथ आपको एक कहानी सुनाने वाली हूँ और ये कहानी है हाउस वाइफ और वरकिंग विमन के लिए जो अपनी बेहनत और प्यार से घर के काम को दोनों को कितने अच्छे से संभालती हैं तो चलिए रेसिपी देखते हैं और साथ साथ कहानी सुनाती हूँ तो रेसिपी मेरी आज मैं बिल्कुल क्रिस्पी क्रंची पर्फेक्ट एपिटाइजर है ये मश्रूम क्रिस्पी फ्रा आप घर पर बनाएं इसे ट्राई करें बहुत मज़ा आएगा आपको बहुत डिलिशियस है तो चलिए ये मैं इसकी तैयारी कर रही हूँ और इस रेसिपी में खास बात है कि इसे बहुत प्यार और डिलिकेशन के साथ बनाया जाता है जिस तरह वर्किंग वोमन हो या हाउ हाउस वाइफ हो अपने काम में डालती है चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर मैं अपनी रेसिपी बना रही हूँ और साथ साथ आपसे एक बात शेयर करना चाहते हूं क्या आपने कभी नोटिस किया है कि हाउस वाइफ अपनी डिसिप्लीन और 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 नाइस अप्रोच के स साथ अपने घर को कितने सुकून से चलाती हैं मैं हुद एक हाउस वाइफ हूँ और मैं ये बात मानती हूँ कि हम अपने डेली रूटीम्स और रिस्कॉंसिब्लीटीज के साथ कितनी और्गनाइस रहती हैं लेकिन क्या आपने सोचा है कि वर्किंग विमन भी अपने शेड हैं हर एक रोल की अपनी खासियत है तो मैं आप से पूछना चाहती हूँ आप सबसे क्या आपका एक्सपीरियंस ये दिखाता है कि हाउस वाइफ बेटर डिसिप्लीन और और और्गनाइस होती हैं वर्किंग विमन से कंप्रीजन में आप आप क्या सोचती हैं आप अपने जज़बात नीचे कमेंट में लिख सकते हैं और फिर इस तरह हम सब मिलकर इस इंट्रेस्टिंग टॉपिक पर चर्चा करेंगे और मुझे आप सबसे एक अपील भी करना है मैं एक अपील करूंगी आप सबसे चाहे आप हाउस वाइफ हैं या वर्किंग विमन हैं हर एक काम बहुत इंपॉर्टन्ट है हम अपने कितार को पूरी मेहनत और डिरिकेशन के साथ निवा रहे हैं और हम सब खास हैं हमेशा ए एक बेटर सुसाइटी बना सके एक बात मैंने एक्सपीरियंस किया है कि अगर कोई हाउस वाइफ है और उसे अगला पूछ देता है कि क्या करती है आप तो पहले तो वो कुछ सेकंड के लिए चुपू जाती है और बहुत ही शर्माते हुए जिजगते हुए धीरे से बोलत ही है कि मैं कुछ नहीं करती हुए मैं हाउस वाइफ हुए और यह बात बहुत सोचने वाली बात है मैं कुछ नहीं करती हुए मैं हाउस वाइफ हूं मतलब इसके पीछे क्या सोच है क्योंकि घर संभालना कितनी बड़ी जिम्मेदारी है यह हर कोई जानता है लेकिन फिर भ में चर्चा करनी चाहिए यह बात इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर हाउस वाइफ और वर्किंग वुमेन की एक कहानी होती है यह इंस्प्रेशन है तो इस बात पर बात होनी चाहिए और होगी मैं अगले वीडियो में इस बात पर बात करना चाहती हूँ और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करना ना पूरें और आप सब का बहुत बहुत थैंक्स जो मेरे साथ हैं ऐसी ही कहानी और रेसिपी के लिए हम मेरे इस चैनल पर लजीज की चनवाई शाजिया पर बने रहें आप सब खुश रहें सेहत बंद रहें और एक दूसरे को मोटिवेट करते रहें और यहां पर मेरी रेसिपी भी तैयार हो चुकी है यह स्नैक्स ट्राइब हो गए है और बहुत ही मज़े की है आप ट्राइब करें और फिर मैं मिलती हूं अगले वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखें बहुत पुश रहें अल्ला हाफिस यह स्धा पुश्छ पुश रहें अल्ला हाफिस